दो पुर्ह चुके हैं और उसमें काफी हमने भारत का नाम रोशन किया। हमारे पास समय कम है, चौदा दिन ही है, हमारे पास कूल यह मिशन के लिए तो अभी चार दिन तो पुरह हो चुके है, तो बाकी के 10 दिनों में हम जितने से जितना कार्य कर पाए हैं एक्सपरिमेंट कर पाए उसके सोध कर पाए तो वो बहुत ही महत्वपून है रेस अगेंस टाइम उस तरह से है कि हम हमारा ये जो दौड लगा रहे हैं समय के किलाब क्योंकि दस दिन में हमको जितना हो सके उतना काम करना है जो हमारा विजिबिलिटी का इश्यू आ रहा है तो उसको कैसे पार किया जाए उसकी तरीके निकाल रहे हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मुवमेंट कर पाए जैसा कि आपको पता ये कि तेईस अगस को सक्सेस्फुल और सिक्योर सॉफ्ट लेंडिंग कर पाए और पूरी दुनिया ने और पूरे देश ने और आदेडिंग पदरमन्ति जी भी सब साइंटिस्ट को मिलने पर कल आये थे तो उन्होंने भी काफी सराना की सब की और खास करके हमारे वेगनानिकों की और इस रो के इस आचिविमेंट की भारत के इस आचिविमेंट की कि दुनिया बर में भारत का नाम उचा हुआ है तो ये तो बात हुई लेंडिंग की उसके बाद अभी रियल वर्क शुरू होता है कि लेंडिंग तो एक बात है उसके बाद रोवर का मुवमेंट कराना न तीसरा है जो अललग एक्सपरिमेंट पेलोड रख कहा है उसके एक्सपरिमेंट करना उससे साइण्स डेटा लेना तो दो थेलों हमारे पुरे हो चुके है और उसमें काफी हमने भारत का नाम रोशन किया अभी जो तीसरा हुदेल है उसके लिए काम चल रहा है इसरों के द्वारा इसरों के साइंटिस्टों के द्वारा और वेगनानिकों के द्वारा कास करके और उसमें हमारा अभी जो मुख्य उदे से वो है रोवर का जितना हो सके चंद्रमा की सरफेस पे सतव पे जमिन पे उसका मुवमेंट कराना उसको गुमाना जिससे अलग जगे से हम experiment कर पाये और उसका data collect कर पाये तो जो मुख्य उदिस है कि जितना हो सके उतने experiment करे और उसका data हम पा सके इधर पूर्थवी पे जितना हो सके उतना तो और क्योंकि आपको पता हिए कि हमारे पास समय कम है 14 दिन ही है, हमारे पास school ये mission के लिए तो अभी 4 दिन तो पूरे हो चुके है तो बाकी के 10 दिनों में हम जितने से जितना कार्य कर पाएं एक्सपरिमेंट कर पाएं, उसके सोध कर पाएं तो वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके लिए कार्य चालू है और जैसा कि आपको मैंने बता है कि हम race against time उस तरह से है कि हम अमारा ये जो दौड लगा रहे हैं समय के किलाब क्योंकि 10 दिन में हमको जितना हो सके उतना काम करना है तो हमारे वेग्नानिक और हमारे जो दुस्ते तक्निकी अभ्यंता है वो लगे हुए है एक तो रोवर का मुवमेंट कराने के लिए ज्यादा से ज्यादा थोड़ी दिक्कत है हमको ये आ रहे है कि इस बार हमारे पास JPL का गोल्ड स्टेशन जो है और स्टेशन वो मौजूद नहीं है हमारी सेवा के लिए तो उसके कारण जो हमारा विजिबिलिटी का इश्यू आ रहा है तो उसको कैसे पार किया जाए उसकी तरीके निकाल रहे हैं जिससे ज्यादा से ज्यादा मुवमेंट कर पाए हमारा आसा था कि एक दिन में रोवर लगबग 30 मिटर की मुवमेंट करे जो अभी संभव नहीं हो पा रहा था तो अभी तक आपको पताए है कि बारा मिटर तक मुवमेंट हुई है रोवर की चंदर की सतर पर तो हमारा जो मूल उद्दे से की 30 मिटर एक दिन में और जो तो इसलिए बाकी के दिनों में हम 300-400 मिटर मुवमेंट कर पाए उसके लिए प्रहतन जारी रहेंगे ज्यादा से ज्यादा जैसे मैंने बताए कि वहां पर चंदरमा की सतय पर रोवर का मुवमेंट हो रोवर वहां पर चल पाए अपनी गतिविदिया कर पाए वो खास महतुपून है और उसके साथ-साथ जो एक्सपरिमेंट है वो कर पाए तो आपको जैसे पता ही है कि चार सेंसर या पेलोड लगे होए हैं लेंडर पे तो वो अपना कार्य कर रहे हैं अभी और उसके इनिशेल उपरेशन सब पूरे हो चुके तो एक तो है उसमें जो रंबा पेलोड जो थर्म उसके वहां की प्ल उसके चास्टे पेलोड जिसके बारे में आज विस्तार से इसरो की साइट पे भी रखा गया है कि ट्विटर साइट पे किस तरह से उसने जो इनिशेल एक्सपरिमेंट किये हैं उसके जो नतीजे सामने आए हैं कि चंद्र की सता पर लगबग 50-55 डिग्री सेंटिक्रेट ज उसके अललक जो प्रोब है उसमें अललक सेंसर लगे हुए हैं जो अंदर तक जमीन के अंदर जाके लगबग 8-10 सेंटिमीटर तक वो जा सकता है तो 8 सेंटिमीटर तक के डेटा जो लिये हैं उसके मुतबिक माइनस 50 डिग्री सेंटिक्रेट से लेके प्लस 50 डिग्री सेंट और उनने कलेक्ट किये हैं तो वो डेटा अज उपलब्द है और उसकी माहिती हमारी ट्वीटर साइट पे भी रखेगी है और इस तरह से अन्या मेजरमेंट अलग जगे पे करके चैस्ट पे लोड़ तो अभी एक ही जगे पे है क्योंकि लेंडर पे लगा हुआ है तो वो उस जैसा कि मैंने बता है वहाँ पे लंबी राज सुरू होगी 14 दिनों की और उसके बाद हम अगर रिवाइव कर पाए कुछ पे लोड़ तो वो अमारे लिए बोनस होगा तो जैसा कि मैंने बता है समय के खिलाप दौर चल रही है और ऐसे यह एक्सपरिमेंट बार-बार जाए जाएगा और उसके बाद फर्दर उसका एनालिसीज एक बाद डेटा आ जाता है बाद में हमारे वेगना निक करते रहेंगे उसी तरह रंबा पे लोड का डेटा और एक सीजमिक जो इनर सीजमिक एक्टिविटी के लिए जो इस्टूमेंट लगा है तो मून पे जो मून क्वेक कहा जाते हैं तो मून क्वेक की इन्फरमेशन मून की सीजमिक एक्टिविटी जो है भुकमपि जो तरंग है उसके बारे में पता लगा के क्योंकि वहाँ पे एस्टेरोईड का भी बंबर्ड इंग होता है तो वो सबके कार्ण सीजमिक एक्टिविटी बढ़ जाती है कई बार तो क्या हो रही है उसके बारे में भी महीति आम को मिलेगी और जो नासा का रिफ्लेक्ट। है साल में एक संटिमीटर या ऐसे कुछ तो वो उसमें कुतनी सच्चाई है जो साउथ पोल पर उसका इंपेक्ट कैसे दिखता है लक्सिनी दुरूप है तो ये मदद करेगा हमको एलारे उसके बारे में जानकारी लेने के लिए तो ये चार पेलोड जो लेंडर पर लगे है हमको अलग माहिती अलग एकस्परिमेंट के देता रहेगा जैसे मैंने बताया अगले दिरस दिनों तक और जो दूसरे जो कारिया है हमारा रोवर का उसकी सतर पे चलाना जितना हो सके जैसे मैंने बताया कि एक दिन में 30 मीटर तक अगर चला पाते तो 300-400 मीटर अभी भी हम करा पाएंगे तो अलग जगे पे जाके रोवर वो एकस्परिमेंट करेगा जो स्पेक्ट्रोग्राफी एकस्परिमेंट हमने प्लान के है एक्सरे स्पेक्ट्रोग्राफ और लेजर स्पेक्ट्रोग्राफ के दरा तो वो एकस्परिमेंट चालू हो गए है और उसके द्वा और एक खासकर रोवर जहां भी मुवमेंट करेगा, खासकर क्रेटर के आजुबा जुपे फ्रोजन आइस की संभावना वेगनानिकों ने जताई थी, तो पहले जो हमको हाइड्रोकसिल मॉलिक्यूल मिला था, और बीटर के द्वारा था, तक जो भी एक्सपरिमेंट हुए है और वो जब जो भी डेटर हमने कलेकिया वो रिमोट सेंसिंग इंस्ट्रूमेंट के द्वारा हुआ है, और बीटर के जो गुमरा है, चंदर की सता के उपर, सो किलोमेटर पे, उसमें जो इंस्ट्रूमेंट लगे है, उसके द्वारा अललग सेंसर से जो महीती मिलती है, उस से पता लगा कि मून मिनरल मैपर MQ इसलिए कहा जाते है उसको तो कि वहां पे हाइड्रोक्सिल मॉलिक्यूल की खोज हुई थी पहली बार जब पता लगा था और उसके बाद हम कोई पता लगाने कि और भी उसको कोरोबरेट किया था हमारे डी एफ सार जो ड्यूल फ्रिक्व मिलती है पानी के बार में जानकारी तो वो उसकी और सबका ध्यान रहेगा तो यह एक्सपरिमेंट इसलिए काफी महत्वपूर्ण है लेजर के द्वारा या एक्सेस स्पेक्ट्रोग्राफिक के द्वारा जो दो सेंसर लगे रोवर पे इसलिए रोवर को अलग जगे पे ग हम भी जो कठी रात्री के बाद जबकि टेंपरेचर माइनस 120 से माइनस 150 डिग्री सेंटिग्र तक जाएगा उसमें ऐसी संभावना है कि इलेक्रोनिक्स में मुसीबत आ सकती है पाप आप इस रिवाई होने में सोल्डर जॉइंट्स और अललग जो तकनी की मुद्धे हैं उ जैसे कि मैंने बता है दोनों रोवर पे लोड कारी रथ है अपना डेटा कलेक्ट करने में और कुछ दिक्कत है जो हमको वीजिबिलिटी के कारण आ रही है उसका सामना करते हुए उसका सॉल्यूशन निकालते हुए हम प्रायतना कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा डेटा पृत्वी पे लाया जाए एक्सपरिमेंट के द्वारा तो चार जो लेंडर के जो इस्टुमेंट है वो और दो रोवर के जो इस्टुमेंट है और रोवर का मुवमेंट कराने में एक तो हमको बहुत ही कैरफूल रहना पाता है बहुत ही साटीक तरीके से करना पड़ता है क्योंकि कहीं पे अगर लुड़क गया रोवर और क्रेटर के अंदर गिर सकता है वो संभावना है इलिमिनेट करने के लिए उसके आगे जो दो नेव कैम लगे हैं उसके द्वारा नेविगेशन कैमेरा उसके द्वारा इमेड लेके पहले पुरुथवी पे उसको बेजा जाता है प्रोसेस किया जाता है और उसके बाद हम यहां से कमांड देते हैं उसकी मूवमेंट के लिए तो एक बारी में हम पांच मीटर तक मूवमेंट कर पाते हैं तो ऐसे उसको पाच छे बार चलाए तो पच्चिस तीस मीटर दिन की एक बार में मूवमेंट कर पाएं और ऐसे बागी दस दिनों में अलग बग तीनसो चारसो मीटर घुमा पाएं तो हमारा यह मिशन बहुत ही सा अर्थक रहेगा यह कोशी से जब कर रहे हैं कि इतनी ज्यादा से ज्यादा रोवर की मूवमेंट हो जिसके कारण हमको जैसा कि मैंने बता है जितना डेटा कलेक्ट हो पाए यह दस दिन तो हमारे पाद है उसके बाद कि रातरी के बाद जो अन्य डेटा भी अगर नसीब हमारा सही काम कर रहा है तो और रिवाईव करके हम कर पाएंगे तो वो हमारा बोनस डेटा रहेगा तो इस तरह से प्रयतन सब हो रहे हैं और अच्छी तरह से सब इंस्टुमेंट कार्य कर रहे हैं और यह अभी तक का आज तक का जो लेटेस्ट इंफरमेशन है इस प्रकार से है और हम आसा करते हैं कि इस तरह सब इंस्टुमेंट साउथ पोल का दक्सिनिद्रू का जो आज तक कभी भी इंसिटू ऐसे एक्सपरिमेंट नहीं हुआ है अभी तक जो भी डेटा कलेक्ट हुआ है वो रिमोट सेंसिंग इंस्टुमेंट द्वारा ही हुआ है चंद्र के उपर अलग मिशनों से तो ये पहले बार इंसिटू अभी डेटा कलेक्शन, एक्सपरिमेंट और अन्या जो प्रवूति हम कर रहे है और जी इसका तीसरा मुख्य उद्देर से है हमारे मिशन का सौफ्ट लेंडिंग और रोवर मुवमेंट के बाद कि ज्यदा से ज्यदा एक्सपरिमेंट चंद्र की सतह पे किये जाए तो वो कारे चालू है